नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिरपरीचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी के लिए पुनह एक बार एक और नई जानकारी को ले करके जहां हरी मिर्च को खाने के फायदे और नुकसान से जुड़ी हुई ये जानकारी है हम फायदे और नुकसान दोनों इसलिए बताते हैं ताकि आप इसका सद उपयोग कर पाएं जिनके लिए लोस्क कारक हो वो इसका इस्तेमाल न करें और जिनके लिए फायदे मंद हो जिन जिन बिमारियों में फायदा करता हो वो लोग अगर उस बिमारी से पीड़ित हैं तो इसका लाव उठा सके हरी मिर्च का उपयोग करने से खाने में स्वाद आ जाता है यदि खाने में मिर्च ना हो तो आप चाहें कितनी ही मसाले क्यों न डाल दें पर खाना मज़ेदार नहीं लगेगा वैसे तो मिर्च कई रंगों में आती है जैसे लाल पीली हरी इत्यादी ल बढ़ाता है बलकि इसमें शरीर के लिए जरूरी कई सारे विटामिन्स भी मौजूद होते हैं आपको भले ही जानकर आश्चर्य लग रहा होगा लेकिन इसके सेवन से आपको सिहत के कई सारे फायदे मिलते हैं जिन लोगों में आईरन की कमी होती है उनके लिए हरी मिर्च बहुत फायदे मंद है क्योंकि हरी मिर्च आईरन का प्राक्रितिक श्रोथ है हरी मिर्च विटामिन के का अच्छा श्रोथ है इसलिए इसे खाने से आश्टियो पोरोसिस की संभावना कम होती है इसमें मौजूद एंटी बैक्टिरियल गून कई प्रकार के संक्रमर से हमें दूर अछते हैं चाहें पतली वाली हरी मिर्चो या शिमला मिर्च दोनों में ही अच्छी मात्रा में इंटियोक्सिडेंट पाए जाते हैं इसलिए आईए सबसे पहले हम जानते हैं हरी मिर्च के फायदों के बारे में हरी मिर्च खाने से हरदय को फायदा होता है हरी मिर्च हमारे हरदय के स्वास्थे को भी सुधारती है यह बुरे कोलेस्टरोल को कम करके धमनियों के सक्त होने को रोकती है यह फिब्रिनोयल्टिक के गतिविधी को बढ़ाती है फिबरी नियल्टिक हमारे शरीर में खून को जमने से रोकने में मदद करता है जिससे दिल का दोरा आने की संभावना काफी हद तक कम हो जाती है हरी मिर्च खाने से वजन घाटाने में लाब होता है बहुत से लोगों को सुन कर थोड़ा आश्चर्य लगेगा पर हरी मिर्च के सेवन से वजन घाटाने में भी मदद मिलती है जब हम तीखा खाना खाते हैं तो हमारे शरीर में उश्मा बनती है यह उश्मा हमारे शरीर से कै ठालोरी को जलाती है। जिन लोगों को हाई बीपी की समस्या होती है उन्हें हमेशा फीका और कम तेल का खाना खाने की सलाह दी जाती है। हरी मिर्च में रक्ते चाप को नियंतरित करने के गुन होते हैं इसलिए उच्च रक्ते चाप के मरीच को अपने आहार में संतुलित मातरा में हरी मिर्च को शामिल करना चाहिए इसके साथ साथ ये आँखों के लिए भी बहुत फायदे मंद होती है हरी मिर्च का सिवन हमारी आँखों के लिए भी फायदे मंद है इसमें मौजूद विटामिन सी और बीटा के रोटिन आँखों के लिए अच्छे होते हैं हमेशा हरी मिर्च को अंधेरी जगह पर रखें क्योंकि रोशनी धूप के संपर्क में आने से इसके अंदर का विटामिन C खत्म हो जाता है हरी मिर्च के गुण मस्तिश्क के लिए आपने देखा होगा कुछ लोगों को तीखा खाना बहुत पसंद होता है बहुत से वेंजनों में अधीक मिर्च होने पर भी वो इसे खाते रहते हैं हरी मिर्च मस्तिश्क में एंडोर्फिन का रिसाव करती है इससे हमारी मनुदशा में सुधार आता है और हम खुश महसूस करते हैं हरी मिर्च खाने के फायदे त्वचा के लिए यादि आप अपने त्वचा को खुबसूरत बनाना चाहते हैं तो आप अपने खाने में हरी मिर्च खाना शुरू कर दें हरी मिर्च में विटामिन C और A होता है जो त्वचा के स्वास्थ के लिए बहुत ही लाफ दायक है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि आप बहुत सारी मिर्च खाने लगें आपको हरी मिर्च का संतुलित मातरा में ही उप्योग करना है नहीं तो आपके पेट में जलन होने बढ़ाती है जिहां जिन लोगों के रोग प्रतिरोधक तंत्र बहुत कमजोर होते हैं उन्हें बिमारियां बहुत जल्दी अपना शिकार बना लेती हैं सरदी खासी जैसी बिमारियां तो आए दिन हमारा पीछा नहीं छोड़ती हैं यदि आप अपने आहार में हरी मिर्च को शामिल करते हैं तो इससे आपको विटामिन C मिलता है और आपकी रोग प्रतिरोधक शमता बढ़ जाती है हरी मिर्च में भी नारंगी के समान विटामिन C होता है जो हड़ियों और दांतों को भी मजबूत बनाती है इसके साथ साथ ये तो रहे हरी मिर्च के फायदे पर इसे ही इसका अधिक मात्रा में सेवन करना हमारे शरीर के लिए हानिकारक भी होता है इसमें मौजूद कैपसाइसीन पेट की घर्मी को बढ़ाता है जिससे अनेको प्रकार की स्वास्ते संबंधित परिशानिया होती हैं हरी मिर्च में अधिक फाइवर होता है इसकी अधिक मा सर की संभावना को बढ़ा सकते हैं हरी मिर्च के अधिक सेवन से पेट में जलन और चकर की समस्या भी हो सकती है हरी मिर्च के अधिक सेवन से मधुमेह समान्य से भी नीचे हो जाता है अतह मधुमेह रोगी को मधुमेह की दवा ले रहे हैं वह लोग हरी मिर्च का अधिक से सिन होने के कारण बवासीर से पीडित व्यक्ति इसका अधिक मातरा में सिवन नहीं करें नहीं तो आपको बवासीर में और दिक्कतें आने लगेंगी तो दोस्तों ये थी आज के हमारी जानकारी आप सभी के लिए हरी मेर्च के फायदों और नुकसान से जुड़ी हुई भायदे और नुकसान हम आप सभी को इसलिए बताते हैं ताकि जैसे के अभी हमने बताया कि हरी मेर्च अगर आप बवासीर से पीडित हैं तो आपको इस् का फायदा लेने के लिए उचित मातरा में इस्तिमाल करना चाहिए रेगुलर इस्तिमाल करना चाहिए ये पेट के लिए बहुत अच्छा भी होता है जब आप इसे संतुलित मातरा में लें या कम मातरा में लें तब तो दोस्तों ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के ल ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों